जयद्रथ वध। कौरव सेनापति गुरु द्रोण ने चक्रव्यूह की योजना की। चक्रव्यूह एक युद्ध भूमि पर की जाने वाली सेना की रचना है, जिसमें चक्राकार सात स्तर होते हैं। रथ चक्र के समान ये योजना सबसे कठिन मानी जाती है। पांडव योद्धाओं में अभिमन्यु, अर्जुन, श्री कृष्ण और प्रद्युम्न के अलावा कोई भी चक्रव्यूह का मुकाबला करने में समर्थ नहीं था। अर्जुन पुत्र अभिमन्यु चक्रव्यूह का भेद जानता था, परंतु उससे सुरक्षित बाहर निकलना वो नहीं जानता था। युधिष्ठिर को चिंतित देखकर अभिमन्यु उनके पास गया।
तातश्री, मैं चक्रव्यूह को भेदना जानता हूँ, परंतु उससे बाहर कैसे निकलना है यह मैं नहीं जानता।
पुत्र अभिमन्यु, हम हर समय तुम्हारे साथ रहेंगे और तुम्हारी रक्षा करेंगे।
बड़ों का आशीर्वाद और मान्यता लेकर अभिमन्यु भीम और अन्य योद्धाओं के साथ चक्रव्यूह भेदने निकला। अपने रथ पर सवार होकर अभिमन्यु ने चक्रव्यूह का बहुत ही आसानी से भेद किया। अभिमन्यु तो निकल गया, परंतु अन्य कोई भी योद्धा चक्रव्यूह में प्रवेश नहीं कर सका। बहुत ही कुशलता से जयद्रथ ने फिर से चक्रव्यूह को जोड़ दिया। अभिमन्यु चक्रव्यूह में अकेला ही लड़ता रहा। उसने कई योद्धाओं को मौत के घाट उतार दिया। युद्ध दौरान कर्ण को भी जख्मी किया, दुशासन को मूर्छित किया। अन्य योद्धाओं को मूर्छित अवस्था में वहां से हटाना पड़ा। इस युद्ध में दुर्योधन के पुत्र की मौत हो गई। अपने पुत्र के वध से पागल होकर संतप्त दुर्योधन ने एक साथ अभिमन्यु को घेरने की घोषणा की और सारी कौरव सेना अकेले अभिमन्यु पर टूट पड़ी। युद्ध नियमों का सरासर उल्लंघन करते हुए सारे योद्धा एक साथ अभिमन्यु पर टूट पड़े। धनुष छोड़कर अपनी तलवार से अभिमन्यु लड़ता रहा। तलवार टूटने पर उसने रथ चक्र उठाकर युद्ध जारी रखा। अभिमन्यु ने अपनी गदा से दुशासन के पुत्र को भी मार डाला, परंतु दुशासन के पुत्र के गदावार से अभिमन्यु का सिर विच्छिन्न हुआ और वो मरकर गिर पड़ा। सारी पांडव सेना शोकमग्न हो गई। इस बात से अनभिज्ञ अर्जुन जब श्री कृष्ण के साथ अपनी शिविर में लौटा, अपनी शिविर में प्रवेश करते ही अर्जुन ने देखा कि उसके सारे भाई शोकमग्न है।
अरे, आज वाद्य घोष क्यों नहीं किया गया? सारे सैनिक इतने दुखी क्यों लग रहे हैं? अभिमन्यु तो हमेशा मेरे स्वागत के लिए आगे रहता है। कहाँ है वो?
अरे, मेरा पुत्र मेरा पुत्र अभिमन्यु कहाँ है? कहाँ है अभिमन्यु? क्या हुआ उसे? कोई बताता क्यों नहीं? कहाँ है अभिमन्यु? अभिमन्यु, मेरे अभिमन्यु क्या हुआ? ओ अभिमन्यु, मेरे प्यारे अभिमन्यु, तुम मुझे छोड़कर क्यों चले गए? अब मैं तुम्हारी माँ को क्या जवाब दूँगा अभिमन्यु, क्या जवाब दूँगा? <laughs> अभिमन्यु, मुझे छोड़कर क्यों चले गए तुम? <laughs>
धैर्य रखो अर्जुन, शांत हो जाओ।
किसने किसने मेरे पुत्र को मारा?
अर्जुन, मैंने ही अभिमन्यु को द्रोणाचार्य का चक्रव्यूह तोड़ने के लिए कहा था। इसके पहले कि हम चक्रव्यूह में प्रवेश करें, जयद्रथ ने चक्रव्यूह को फिर से जोड़ दिया। हम चक्रव्यूह में प्रवेश ना कर सके। अभिमन्यु अकेला ही लड़ता रहा। उसने काफ़ी सेना को मौत के घाट उतारा। परंतु युद्ध नियमों का उल्लंघन करते हुए सारी सेना ने मिलकर अकेले अभिमन्यु को मार डाला।
ओह, मेरे प्यारे पुत्र, मैं तुम्हारी मौत का प्रतिशोध लूँगा। अगर कल सूर्यास्त के पहले मैं जयद्रथ को नहीं मार सका तो मैं अग्नि प्रवेश कर लूँगा। अग्नि प्रवेश, मैं तुम्हारा प्रतिशोध अवश्य लूँगा अभिमन्यु, अवश्य लूँगा। जयद्रथ, अब तुम मेरे हाथों से नहीं बच सकते, कदापि नहीं बच सकते।
वहाँ कौरवों के शिविर में जयद्रथ दुर्योधन से मिलने गया और उसने अर्जुन की प्रतिज्ञा बताई।
दुर्योधन, अर्जुन ने कल सूर्यास्त से पहले मुझे मारने की प्रतिज्ञा की है। उचित यही होगा कि मैं मेरे राज्य वापस लौट जाऊँ।
तुम तो क्षत्रियों में महावीर हो, तुम्हें कौन मार सकता है और हम सभी तुम्हारे साथ हैं।
किंतु वो अर्जुन की प्रतिज्ञा उचित यही होगा कि मैं यहाँ से चला जाऊँ।
तुम्हारी सुरक्षा हमारा कर्तव्य है। महारथी कर्ण के साथ हम सभी हमेशा तुम्हारे साथ रहेंगे। तुम चिंता मत करो।
दूसरे दिन युद्ध शुरू हुआ।
ध्यान से सुनो, आज का युद्ध हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमें किसी भी हालत में जयद्रथ की रक्षा करनी होगी। अगर आज जयद्रथ बच गया तो अर्जुन पराजित होकर अग्नि प्रवेश करेगा।
ठीक है दुर्योधन।
कर्ण, गुरुद्रोण और अन्य योद्धाओं ने अर्जुन को हर समय जयद्रथ से दूर रखा। सूर्यास्त का समय समीप आ रहा था, तभी अर्जुन ने जयद्रथ को देखा।
<laughs> वो रहा जयद्रथ। आज तुम्हारा अंत आ गया है जयद्रथ।
अर्जुन ने जयद्रथ पर तीरों की बौछार कर दी।
तो फिर तुम भी देख लो।
जयद्रथ ने भी अर्जुन पर तीरों की बौछार कर दी। जयद्रथ ने अर्जुन के रथ का ध्वज विच्छिन्न कर दिया, जिस पर हनुमान विराजमान थे। उसने श्री कृष्ण को भी जख्मी किया।
अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा।
अर्जुन ने जयद्रथ के सारथी को मार डाला और उसका रथ भी तोड़ दिया। तभी श्री कृष्ण ने देखा कि कुछ ही समय में सूर्यास्त होने वाला था।
अर्जुन, तुम्हें जयद्रथ को जल्द ही मारना होगा। जल्दी करो, सूर्यास्त होने ही वाला है। हमारे पास समय बहुत कम है। जयद्रथ की रक्षा करने वाले वो छह सैनिकों को तुम्हें मारना होगा।
अब मैं क्या करूं श्री कृष्ण?
मैं अपने सुदर्शन से सूर्य को ढककर सूर्यास्त का आभास निर्माण करता हूँ। सूर्यास्त की आशंका से जयद्रथ खुद तुम्हारे सामने आएगा और वही सही समय रहेगा, तुम उसे मार सकोगे।
जैसा तुम कहो कृष्ण।
परंतु अर्जुन, एक बात का ध्यान तुम्हें रखना होगा। जयद्रथ के पिता से जयद्रथ को एक वर मिला है। जो भी व्यक्ति जयद्रथ का सिर जमीन पर गिराएगा, उसका खुद का सिर भी विच्छिन्न हो जाएगा।
कृष्णा, तो अब मैं क्या करूं?
अर्जुन, जयद्रथ के पिता इस युद्ध भूमि के नजदीक एक जंगल में तप कर रहे हैं। तुम्हें जयद्रथ का सिर इस प्रकार काटना होगा कि तुम्हारी तीरों से वो सिर उड़कर उसके पिता की गोद में जा गिरे।
मैं प्रयत्न करूंगा कृष्ण।
तुम्हारे लिए कुछ भी असंभव नहीं है अर्जुन।
श्री कृष्ण ने अपनी दैवी शक्ति से सुदर्शन चक्र की मदद से सूर्यास्त के आभास का निर्माण किया। जयद्रथ ने सूर्य की तरफ देखा तो उसे सूर्यास्त ही लगा।
अर्जुन, यही मौका है। वो रहा सूर्य और वो रहा जयद्रथ। उसके सिर का निशाना साधो, जल्दी करो।
जो आज्ञा कृष्ण।
अर्जुन के शक्तिशाली तीर ने जयद्रथ का सिर काट दिया। उसके बाद अर्जुन ने लगातार तीन तीर छोड़े, जिससे जयद्रथ का सिर दूर उसके पिता की गोद में जा गिरा। जयद्रथ के पिता आराधना कर रहे थे। उठते समय उन्होंने उस सिर को अपनी गोद में नहीं देखा और वो सिर उनकी गोद से जमीन पर गिर गया। जैसे जयद्रथ को वरदान मिला था, उसके पिता का सिर भी विच्छिन्न हो गया। श्री कृष्ण ने सूर्यास्त का आभास हटा दिया और फिर से सूर्य क्षितिज पर दिखने लगा। सभी कौरव ये घटना देखकर भयचकित हो गए। पांडवों के दल में उत्साह और विजय की लहर फैल गई। इस प्रकार अर्जुन ने जयद्रथ का वध करके अपनी प्रतिज्ञा पूरी की।